हमने परसन देख लिया अब बात करते हैं टेक्स की टेक्स ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि मैं अगली क्लास में आपको कुश्चन सामने डिस्प्ले करूँगा टेक्स रेट हाला कि यह न मैं बाद में बताता हूँ बट अभी पहले ही बता देते हैं अगली क्लास में फिर मान के चलो आपका जो फर्स चेप्टर है ना खतम पर्स चेप्टर में यही है एक टेक्स का रेट है बेसिक टरम्स क्या था असेस्मेंट यह प्रिवियेस यह पर्सन को डिफाइन कर आपको पता है हम किसके इंकम क्निक निकालना सीख रहे हैं बताओ परसं और वो परसं में कौन सभी परसन का हम income tax निकालना सीख रहे हैं कुछ specific का नहीं SST का तो सीख रहे हैं स्रेफ और स्रेफ इंडिविज्वल तो मैं पहले अभी आपके सामने फिलाल इंडिविज्वल की बात करूँगा कई बार government जब आप देखोगे न तो सरकार जब देखता हैं कि पब्लिक इधर उदर जैसे lockdown में सब खाली बैठेते तो किसान अंदोलन स्टार्ट हो गया कुछ था नहीं तो कर लिया तो सरकार ऐसे ही करती है कि कुछ ऐसा काम करने लग जाती है बीच में कुछ ऐसा काम करतेगी लोग बाग उसमें उलग जाए मतलब कुछ नहीं है उल्जा दो ऐसा कुछ लाके के पब्लिक जो अंदोलन अंदोलन कर रही है वो कहीं भटक जाए ऐसा फैक्ट है मैं आपको बताना चाहता हूं जैसे कि लॉकडाउन था लॉकडाउन में सभी परिशान हो रहे थे और लॉकडाउन में इत्ता फाकन बजट भी आया है ठीक है लॉकडाउन तो दो साल का सेशन चला ना हमारा पूरा बजट आया अब गवर्मेंट को समझ नहीं आ रहा के बजट में दे क्या टेक्स बढ़ा नहीं सकते लोगों के रोजगार है नहीं अब टेक्स रेट घटा नहीं सकते घटाएंगे तो हमारी भी लो है रहा से आता है इंकम से दो साल में लोगों की इंकम हो गई खतम लोगों की इंकम खत्म तो अब बजट ले कर आना है नहीं तो तो गवर्मेंट क्या करा हम seekers कम कर कि ह हम आपका टेक्स रेट बहुत कम कर रहें सैंप स्वायनिस मिनिस्टर होते हैं तो एक minister के पास न बहुत सारे दिमाग देने वाले मिनिस्टर तो आपने देखा होगा कि जो नेता होते हैं वो पढ़े लिखे हो भी सकते हैं और ज़्याद अतर नहीं होते हैं है ना तो उनको जो सलहकार होते हैं उनको advisory करते हैं वो जरूर पढ़े लिखे होते हैं economics हर कोई तो उन्होंने बोला और समझाये के देखो income tax में ना पहले अच्छा भला काम चलता था उन्हें ने बोला कि हम काम करते हैं tax rate को कम कर देते हैं public जो नराज है थोड़ा बहुत खुश हो जाएगी government लेके आई पहले जो tax rate था ना old वाला बोला old वाला tax rate ऐसे ही रहेगा इसमें कोई बदलाव नहीं है जैसे ही बोला tax rate में कोई बदलाव नहीं है तो public क्या करेगी यार कोविड में भी कुछ नहीं करा है इन्हीं सरकार ने तो टेक्स जो पहले था कोविड से पहले वहीं अभी है बोला चिंता करने की बात नहीं है हम आपके लिए new टेक्स भी लेके आ रहे हैं और न्यू टेक्स को बोला जाता है न्यू रिजिम बोला गया और यानि दो टेक्स लेके आ गए वह बोला जिसको मन करता है ओल्ड वाले देने से ओल्ड वाले से दीजिए जिसको मन करता है न्यू वाले के देने से न्यू वाले को दीजिए अब देखना गोवर्मेंट के चलाकी देखना समझना इसके पीछे क्या लोजिक है और जितने भाई लोग बाग परिशान नहीं हो रहे ने उससे ज्यादा आप लोग परिशान हो जाओगे इसमें क्योंकि दो दो टेक्स रेट आपको अप्लाई करना पड़ेगा जैसे माल लेते हैं किसी की इंकम पांच ल क्या जाएगा डिड़क्शन का मतलब होता है आपकी जितनी भी इंकम है अगर आप पैसे कहीं जमा करते हो तो जमा करने के लिए सरकार आपको प्रोसाहन देती है कि आपकी हम इंकम को कम कर देंगे जिससे आपको टेक्स नहीं देना पड़ेगा जैसे आपने FD करा लिया प अब यह खाओगे तो आप क्या करें दिमांड बढ़ा रहे हो और दिमांड बढ़ेगा तो क्या होगा प्राइज भी अगर आपने 50,000 रुपे बैंक में FD कर दिया वहां जाओगे देखोगे देखोगे वापस घर आ जाओगे दिमांड तो बढ़ा नहीं और जब अब आपको टेक्स किस पर देना है तो आपको सरकार को 60,000 रुपे देना है एक एक एक्जामपल है ये बोला गया ओल्ड में ऐसे चलता था न्यू में बोला गया भाई तुम इसके हिसाब से दो इसके हिसाब से आपके इंकम कितनी है पांच लाख रुपे लेकिन जो हम आपका रेट क्या है वो 15% कर रहे हैं और सरकार ने बोला कि हमने करोना काल में आपका टेक्स रेट कम कर दिया है पहले 20% हुआ करता था अब कितना है 15-5% हमने कम कर दिया है यहां कितना टेक्स देगा वो कम हुआ ने रेट लेकिन अमाउंट कम नहीं हुआ क्योंकि FD वाला यह डिडेक्शन तो सरकार ने इतना ज़्यादा उलज़ा है ना काफी टाइंग तो समझने लगए भाई करा क्यों है अब लोग बाग नियू वाले टेक्स पे जाएगा क्या नहीं जाएगा लेकिन एक् 25% लोग नहीं उसको अप्ट करते गां बस 2% 1,2% जिसका FD नहीं होगा ना वहीं आएगा जिसका FD नहीं है उसके लिए बढ़ी आई है क्योंकि FD नहीं है तो कितना देगा 75 और यहाँ पर कितना देना पड़ेगा उसको 20% के हिसाफ़ से एक लाग है ना तो इस तरीके से वहाँ पर दो टेक्स रेट आए तो सर हमें अब दो टेक्स रेट पढ़ने होंगे नए वाला और एक्जाम में जब बोलेगा ना टेक्स निकालने के लिए तो इस पेशली नीचे मेंशन किया जाएगा कि पुराने वाले से लेके निकालो या फिर नए वाले से लेके निकालो तो पहले तो आपको दो चीजे समझना बहुत ज़रूरी है कि नए और पुराना का क्या चक्कर है सरी है यह lockdown में यह आया था lockdown में क्या भगवान जाने क्या दिमाग मिला नहीं मिला इस तरीके से लेका है सब अभी तक उसको लेके परिशान है ठीक है न तो हमारे पास tax rate कितने है सर क्योंकि आपको थोड़ा background पता होना बहुत जरूरी है जिससे के आपको समझ में आएगा question करते हुए आपके साथ क्या-क्या हो रहा है वो भी पता चलना चाहिए हम पहले पढ़ेंगे old वाले को पहले पढ़ेंगे हम old वाले को new वाले को मैं अभी बिल्कुल नहीं पढ़ाऊंगा new वाला rate मैं बिल्कुल नहीं बता हुआ क्योंकि new वाले के अंदर कुछ rules है जिसे जानना है जैसे मैंने बोला कि FD का deduction नहीं मिलेगा उसके अंदर आपका section 10 का deduction नहीं मिलेगा बड़े सारी चीज़ है मैं अभी बोल के कोई फाइदा नहीं आप भी सोचो कि क्या क्या बाते हो रही है तो मैं ओल्ड वाली बात करूंगा पुराना चल रहा था नयवाला सिर्फ salary chapter है वहाँ पर implement होगा तब मैं बता हुआ ठीक है न ओल्ड रिजिम के हिसाब से देखा जाए ओल्ड रिजिम अगर ओल्ड के हिसाब से देखा जाए तो बोला गया इसको तीन कैटेगरी में बाता गया ओल्ड वाले को तीन कैटेगरी में बाता गया मैंने बोली दिया ओल्ड लिखने की जूरत नहीं है सर तीन कैटेगरी कौन कौन से पहला कैटेगरी रखा गया और यह जो टेक्स रेट में बता रहा हूँ, किसके लिए बता रहा हूँ, सर? इसके साथ साथ यही AOP पे भी अपलाई होता है, यही BOI पे भी अपलाई होता है, और यही HUF के उपर भी अपलाई होता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। कि आपकी इंकम अगर UP TO 250 है, तो सर आपको जो ट्रेक्स देना होगा ना, वो देना होगा 0, जिसको मैं निल लिख रहा हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगीगा अगर बोलागे आपकी इंकम धाई लाक रुपे, यानि धाई लाक से ज्यादा, और तू 5 लेक तक है, तो मैंने बोला था ना, धाई लाक तक तो पैसर नहीं टेक्स नहीं देना, लेकिन अगर आपकी इंकम धाई लाक से 5 लाक है तब तो टेक्स दोगे, उससे बोला गया आपको टेक्स देना है 5%, मैंने वहाँ 20% लिया था, मैंने बोला था एक्जामपल है, उसको देना है कितने? 5%, जिसकी इंकम 5 लाक से 10 लाक रुपए है, उसको देना है 20%, और जिसकी इंकम अबब 10 लाक है, यानि 10 लाक से जितना भी उपर हुआ, उसको देना है 30%, तो ये टेक्स रेट कुछ है हमारे, ये किसके लिए है सर, हाँ, रियल है ये, इसमें कोई ऐसा एक्जामपल नहीं लिया, ये बिल्कुल सही बात है, या इससे रहने देट है, ये हो गया, किसके लिए सर, जो senior citizen, उसको ऐसे टेक्स दिना होता है, इसके अंदर हम calculation वाला partner अगली class में करेंगे, आपने देख तो लिया कि सर, ऐसा है, किसी की 7 लाक इंकम है, तो कैसे निकालना है, टेक्स कैसे निकालना, भी मैं सरिफ और सरिफ आपको क्या बता रहा हूँ, रेट बता रहा हूँ, ठीक है, और सर, दूसरा कौन सा person आ गया ऐसा, तो दूसरा person आ गया यहाँ पे, जो की, senior citizen को दो, यह तो हो गया, 60 से कम, देखो, 60 साल के senior citizen होते हैं, तो 60 साल का होगा, तो इधर आ जाएगा, यह क्या हो जाएगा, या तो 60 साल, equal to का निशान है, या 60 साल से ज्यादा, लेकिन 80 साल से क्या होना चाहिए, इसको senior citizen बोला जाता है, senior citizen, ठीक है, और इसके बाद एक और rate रिकाला गया, जिसकी age, 80 या उससे ज्यादा है, इसको क्या बोला गया, इसको देखो, नाम क्या दिया गया, बोला गया, तुम सूपर हो, कैसे इतने दिन रह गए, तो सूपर senior citizen, इसको बोला गया, सूपर senior citizen, लेकिन बोला, टेक्स तो हम आप से भी लेंगे, ठीक है, अब 60 साल है, 60 साल से अगर आप देखा जाए, तो 18 से उपर से ही टेक्स होता है, क्योंकि जिसका pen card बनाया जाता है, उसका tax लिया जाता है, मान लेते हैं, 18 से कम वाला जो income कमाता है, उसके उपर tax देने की जिम्मेदारी बनती है किसकी, उसके parents की, कई बार उस बच्चे की भी देने की जिम्मेदारी बन सकती है, अगर उसके मम्मी पापा नहीं है, तो बहुत सारे provision है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे, clubbing of income में, ठीक है न, अब सर, इसके लिए क्या छूट, आप मानते हो कि कहीं न कहीं, इससे थोड़ा सा रहात मिलेगा इसे, इसके पर थोड़ा सरकार देया करने वाला है, देया क्या करा उन्होंने, कि आपकी income, अप टू 3 lakh, आपका कर देते हैं हम, आप से कोई tax नहीं लेंगे, सर, इसके बाद, 3 lakh से, 5 lakh तक अगर अपकी income है, तो 5% लेंगे, और अगर 5 lakh से, 10 lakh है, तो 20% लेंगे, और अबब, 10 lakh, कि इतने percent लेंगे, तो बस इसको न, जो first वाला stage है, वहाँ relaxation मिला, और कहीं नहीं मिला, ठीक है न, बस 50,000 रुपए extra दे दिया, तो यहाँ पर बोला गया, इतने income पर आपको tax देना होगा, कई बार आप में से कुछ बच्चे जानते होंगे, सर सरकार तो बोलती है, पांच लाग रुपए तक tax होता ही नहीं, 87A का rebate मिलता है, तो यह सारी बाते हम अगली class में करेंगे, calculation वाले में, ठीक है, क्योंगे कुछ CA के भी student पढ़ रहे हैं, तो उन्होंने पढ़ लिया होगा, थोड़ा बहुत tax rate जितना भी पढ़ा है, तो मैं सारी बाते को करूँगा, लेकिन थोड़ा दीरे दीरे लेके चलेंगे, एक बार मैं लेके चलूँगा न, तो थोड़ी से दिक्कत हो जाएगी, कि मुझे समझाने में थोड़ी दिक्कत रहेगी, बस इसलिए, अभी सिर्फ slab rate देख रहे हैं, चलिए, आगे बात करें, अब इसके लिए क्या किया गया, इसके लिए बोला गया, आप senior citizen हो, और super हो, तो up to, five lakh, आपको, निल, और बोला गया, पांच लाग से, दस लाग, बीस परसेंट, मतलब मारने की पूरी तैयारी कर ले, इसको तो थोड़ा लगा पर पांच देना है, फिर बीस देना है, फिर तीस देना है, ये भी, इसको बोला, पांच लाग तक zero, उसके बाद सीधा इसके बाद, अब अब, दस लाग, कितने परसेंट, तीस परसेंट, सिंपल, ये तीन स्लाइब रेट है सर, लेकिन मुद्दे की बात है, कुछ ध्यान रखने वाली बात है, एसोसियेशन ओफ परसेंट, body of individual, ये हमेशा जवान रहेंगे और इसमें text लगेगा, थेक है न, सरिफ individual के लिए, दूसरी बात, कोई भी अंग्रेज हो, यानि इंडियन सिटीजन नहीं है, वो भी कभी बुढ़्धा नहीं होगा, उसको उपर भी हमेशा ये रहेगा, आपके एक्जाम में दे सकता है, कि मानलो दे सकता है, Mr. John, whose age is 80 year and above, 10 lakh की income है, निकालो tax, आप देखोगे 80 year से अबब है, जोन है, वो तो कहां आ जाएगा यहाँ, लेकिन अगर non-resident है, तो सर उसके लिए बोला गया, उसके लिए तो यही रहेगा, यह सरिफ Indian, जो Indian है और individual है, उनके लिए तीन बाते हैं, अगर कोई AOP है, BOI है, HUF है, या फिर कोई foreigner person है, उसके लिए सरिफ यही रहेगा, जो छोटी सी बात आपको ध्यान रखना है, मैंने बोल दिया है, वीडियो में आप इसको note भी कर सकते हैं, अलग से, ठीक है न, यह सर हमारा slab rate, आप content में जाके देखेंगे, आपको वीडियो मिल जाएगे, यहां तक कोई दिक्कत किसी को, नहीं, तो आज की class, मैं फटा-फट से एक बार recall करता हूं, कि क्या-क्या चार्ज होता है, चार परसंट का, 87 का, एका लगता है हमारा, 12,500 का deduction है, इसके अलावा हमारा फिर CES भी है, बहुत सारी चीज़े और है, मैं मोटी-मोटी बाते मैंने अभी आपको बताई है, जब calculation पर आएंगे, तब देख लेंगे और क्या चीज़े होती है, यह किसका tax rate है सर, मैंने उपर हला की लिख दिया है, एक इसका, एक इसका association body of individual, association of person और एच्ची है, बाकी company का अपना अलग rate होता है, company का rate मैं यहीं पर लिख देता हूँ, वैसे आपके slaves का part नहीं है, इसका होता है सर, 25 परसंट, और 30 परसंट, यानि इसका rate 25 परसंट और 30 परसंट, इ टेक्स देना होगा, इस पे कोई slab rate का concept नहीं होता, 25 या 30, depend करता है, turn over उसके, जैसे कि अगर किसी का 200 करोड रुपे का sales उससे उपर है, तो वो आ जाएगा किसमे 30 परसंट में, 200 करोड से नीचे होता है, तो वो आ जाएगा 25 परसंट है, तो इसके उपर कोई slab rate नहीं होता, सर पार्टनर्शिप में सीधा 30 परसंट, पार्टनर्शिप में 30 परसंट, अगर वो 100 रुपे कमाएगा, तो सरकार को 30 रुपे टेक्स देगा, इसके अलाबा भी कोई टेक्स होता है, जो देखेंगे, ठीक है न, इसके बाद, local authority, mcd और इनका, इनका अलग-अलग rate है, depend कर सिच्वेशन पर, जिसको मैं अलग से बता दूगा, और pdf notes भी folder के अंदर मैं डाल दूगा, और जो बच्चे offline में बैठें, इनको अलग से मैं share कर दूगा, ठीक है न, अभी जब तक आपके पास book नहीं है, pdf आज ही मिल जाएगी, कुछ बच्चे पूछ रहे हैं, कि pdf मिलेगी, कंपनी का repeat कर दें, जी कंपनी अगर मैंने private limited company करा है, और 100 रुपे मेरी income हुई है, तो मुझे 25 रुपे सरकार को text देना है, बिना कुछ slab rate चेक की हुए, लेकिन मैं individual हूँ, 100 रुपे income कमाता हूँ, तो धाइलाग तो हुआ नहीं, तो मैं text दूगा नहीं, बात simple स लिए, ठीक है, किसी का doubt, अभी तक हमने क्या क्या कर लिया, फटा-फट से, अगली class में ना मैं previous year का test लेने वाला हूँ, लिखना है आपने previous year को, मैं PDF दे दूँआ, TTS में class रहेगी, तो मैं previous year का लूँआ, सिर्फ test, जो कि आपने देख लिया, देखिए, फटा-फट से हम आज की class की बात करें, तो आज हमने समझा है, person कौन होते हैं, sir, person की अगर बात करें, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिए, person कौन हो सकता, body of, sorry, शरिफ individual हो सकता है हमारा person, individual के साथ साथ, एक second, एक second रुकेगा, हाँ जी, चलिए, ध्यान से सुनिएगा, class में हम क्या सीखने जा रहे हैं, sir, सीखने जा रहे हैं, section 2, subsection 31, इसके बाद वैसे clause लगता है, लेकिन यहाँ पे section, subsection 231 बोला जा रहा है, इसके अंदर हम क्या सीखेंगे, sir, person क्या होता है, person कौन होता है, जाना आप, इसके बाद company को भी बोलते हैं, company के बाद कोई partnership है, partnership को भी person बोलेंगे, partnership का condition क्या है, वो registered होना चाहिए, कहां 1932 Act में, या फिर limited liability 2008 के अंदर, इसे भी person बोलेंगे, कितने person होगे, sir, 3 होगे, चौथा person कौन होगा, sir, हमारा body of individual, और इसके साथ एक और point आप add कर जिए, AOP, association of person, sir, body of individual कौन होता है, body of individual होता है, जब दो लोग मिलके एक काम करते हैं, अपने आपको registration नहीं कराते हैं, उसे बोलते है, body of individual, sir, association of person कौन होता है, जब दो person different, different मिलके काम कर रहे हैं, उसे क्या बोलेंगे, association of person, इसके बाद local authority का भी एक separate entity है, local authority कौन है, MCD, school, college government के जितने organization है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या है हमारा local authority, इसको भी tax देना होता है, उसके बाद कौन होता है, हमारा artificial, judicial person, mandir, masjid, गर्जा, घर, जो भी हमारा, यह सारा का सारा कहा आता है, local authority, एक रहे गया, last H.U.F, Hindu undivided family, जो family business होता है, उसको बोलते है, Hindu undivided family, तो यह सभी क्या है, हमारे income tax के according person, हर किसी person का अलग-अलग tax rate slab होता है, जो की हमने देखा है, ठीक है, इसके बाद हमने कुछ ज़्यादा नहीं देखा, slab rate देखा, slab rate क्यों निकाला जाता है, क्यों हम tax निकालते हैं, tax निकालने का purpose हमने बताया था, कि आपके, दो है, हमारे tax की अ उमर 60 साल से कम है, नमबर दो, जिसकी उमर 60 से 80 साल है, नमबर तीन, जिसकी उमर 80 साल से ऊपर है, जिसे सूपर हमने नाम दिया है, इसके बाद देखा जाए, तो पहला point क्या है, सर, पहला point वो है हमारा, जिसकी income ढाई लाग रुपए है, उसको कोई tax नहीं देना, ढाई से कोई tax नहीं देना, बाकि सब कुछ क्या चल रहा है हमारा, सेम चल रहा है, सर, तीन लाग tax नहीं देना, इसके बाद अगर तीन से पांच की बात करें, तो क्या रहेगा हमारा, बीस परसेंट, पांच परसेंट, अगर तीन से पांच की बात करें, तो पांच परसेंट, और आगे जाए हम 5-10 पे तो 20 और 10 से अब पर क्या रहेगा 30 परसें सीनियर सीटीजन 80 साल से उपर को बोले जाते हैं नहीं इससे उपर नहीं नहीं दस लाग से उपर अगर आपकी 15 लाग इंकम है तो आप 30 परसंट से लाबरेट में आ जाओगे करोड पे भी फिर सैस भी लगेगा 30 परसंट ही रहेगा इससे उपर नहीं लेंगे इसके बाद बात करते हैं सीनियर सीटीजन के अंदर क्या रहता है हमारा 80 से अबब तो वहां 40% भी है 50% अलग अलग है अगर आप टेक्स रेट की बात करें अगर आपने टेक्स की चोरी की है तो वहां पर 200% का टेक्स पर्षान का भी प्रावधान है उसकी हाँ 200% यह को ब्लॉद्धा के अंदर पहले यह था जो क्षिफाल कियर रहा नोट बंदि हुआ था न तो एक्स प्लैनिंघ हर कोई पैसे लेके पैसे को लेकर परिशान त यहां जिनके पास पैसा था वह जादा घर पे black money मिलेगा black money basically किया होता है, आपने सरकार को text नहीं दिया, तो वो black money में count हो जाता है, तो बोला गया था आपका जितना भी income होगा, उसके 60% आपको सरकार को penalty देना पड़ेगा, text देना पड़ेगा, बाकी 40 आपको दे दिया जाएगा तो जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा था तो वो टेंशन फिरी थे, कोई बात नी भाई, आप कोई बात नी रहने दो, घर में पैसा पड़ा रहने दो, अगर एक करोड रुपे मिलता है तो कोई बात नी, 60 लाग रुपे जाने दो, 40 तो पीछे डेट से, इस डेट से जिसके घर पे ब्लैक मनी मिलेगा, उसको 200% का जुर्वाना देना पड़ेगा या फिर जेल भी हो सकता है, उन्होंने इस तरीके के प्रोविजन लाए, तब ज्यादा दिक्कत हो गई थी लोगों को, और बैंक भागे, और बैंक में से उन्हों चलिए अब देख लेते हैं किस किस का क्या डाउट है